कभी आपने सुना है किसी भगवान पे भी चोरी की इल्ज़ाम लग सकती है? ऐसा ही कुछ हुआ था भगवान श्री कृष्ण के साथ। आइए जानते हैं इसके बारे में। तो एक बार द्वारका में सत्यजीत नाम के एक राजपूत थे जो सूर्यदेव के बहुत बड़े भक्त थे। उनकी भक्ति से खुश होकर सूर्यदेव ने उन्हें एक अनमोल मणि दी जिसका नाम SYAMANTAKA MANI था। इस मणि में इतनी पावर थी कि जो भी इसे पहनता था उसके पास सारी खुशियाँ आ जाती थी और वो हर दुख दर्द से दूर रहते थे। सत्यजीत ने जब इसे पहली बार पहना तो उसकी चमक से सभी लोग अंधे हो गए थे। तो श्री कृष्ण ने सत्यजीत को सलाह दी कि वो ये मणि राजा के पास रख दे, इसी में सबकी भलाई है। लेकिन सत्यजीत ने श्री कृष्ण की बात नहीं मानी। एक दिन सत्यजीत के भाई वो मणि पहनकर बाहर चले गए और वापस लौटकर नहीं आए और मणि भी घर पे नहीं मिली। तो सब लोगों ने श्री कृष्ण पे मणि चोरी करने का इल्ज़ाम लगा दिया और खुद को निर्दोष साबित करने के लिए श्री कृष्ण ने ये तय किया कि वो उस मणि की तलाश खुद करेंगे। और उन्होंने देखा कि एक भालू जिसका नाम जाम्बावंता था वो उस मणि को ले गया था। श्री कृष्ण ने उस मणि को पाने के लिए जाम्बावंता से 21 दिन तक युद्ध किया और उस मणि को उससे वापस ले लिया और श्री कृष्ण ने उस मणि को सत्यजीत को वापस कर दिया। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि सच्चाई और अच्छाई की हमेशा जीत होती है और श्री कृष्ण ने अपने जीवन में इस बात को बार-बार साबित किया है। बोलो जय श्री कृष्ण।